आज दिवाली है पूरे विश्व में, जहाँ जहाँ हमारे सनातनी बसते हैं, बड़े धूमधाम के साथ ये त्यौहार मनाया जाता है। तो दीपावली यद्यपि हमारा अनादि उत्सव है, जब राम जी अयोध्या आते हैं तब दिवाली मनाई गई, ऐसा नहीं, दिवाली तो अनादि उत्सव है, हमारे शास्त्रों में लिखा हुआ है। पूरा कार्तिक महीना दीपदान करने की महिमा अनादिकाल से हमारे पुराणों में। और अमावस के दिन, कार्तिक अमावस के दिन, उस अंधियारी रात में दीपक के साथ साथ दीपदान के साथ हम लोग दीपावली का दान करते हैं। दीपावली, दीप प्लस आवली, आवली का मतलब पंक्तियाँ। उसमें आकाश दीप की महिमा है, ऊपर आकाश दीप रखते हैं हम लोग और दीपदान करते हैं। तो ये तो महिमा तो परंपरा तो हमारी अनादि है। लेकिन हुआ ये कि दिवाली का नाम भगवान के राम जी के चौदह वर्ष के बाद लौटने से जुड़ कैसे गया? या ऐसा नहीं कि तब से दिवाली मनाना प्रारंभ किया, इससे पहले नहीं मनाते, ऐसा नहीं। ये तो मैंने कहा ना अनादि उत्सव है। और कार्तिक अमावस को दीपदान करने की महिमा हमारे पुराणों में बहुत लिखी है। पूरे कार्तिक में दीपदान करने की महिमा है और अमावस के दिन विशेष दीपदान करने की महिमा। दरअसल हुआ ये था कि राम जी चौदह वर्ष वनवास गए तो चौदह साल में त्योहार ही नहीं मनाया, उदास थे, कोई उत्साह मन में नहीं था, क्योंकि राम के बिना, अपने इष्ट के बिना कोई भी सुख सुख नहीं दे सकता। तो चौदह साल तक बस एक नियम पूरा करने के लिए दीपदान कर दिया, प्रणाम कर लिया, मत्था टेक लिया, बस इतना हल्का सा करते थे, एक उत्सव है। बाकी उत्साह के साथ उत्सव नहीं मनाते। उत्सव को इसलिए उत्सव कहते हैं कि इनको उत्साह के साथ मनाया जाता है। अब राम के बिना सीताराम लक्ष्मण वन में है तो काहे का उत्साह, जब उत्साह नहीं तो काहे का फिर उत्सव। लेकिन धार्मिक उत्सव है तो दीपदान करके प्रणाम कर लेते थे, हो गया, बस इतना ही, ज़्यादा नहीं मनाते। लेकिन जब राम जी आते हैं अयोध्या, उसके बाद दिवाली जब आती है, ये नहीं कि दिवाली के दिन राम जी आए, ऐसा नहीं, तो जब राम जी आते हैं और उसके बाद जब दिवाली का उत्सव मनाया जाता है प्रथम बार राम के आने पर, तो इतना उत्साह के साथ, इतना धूमधाम से दीपावली मनाई गई, तो उससे पहले कभी ऐसी दिवाली कभी मनाई नहीं गई थी। तो राम जी के स्वागत में धूमधाम के साथ दीपावली मनाई गई। पूरे अयोध्या को बिल्कुल दुल्हन की तरह सजा दिया गया दीप पंक्तियों से, और सरजू जी से वो विहंगम दृश्य देखते ही बनता था। मानो एक अयोध्या पृथ्वी के ऊपर और एक अयोध्या सरजू के जल के भीतर भी दिखाई दे रही थी। कैसे वो प्रतिबिंब अयोध्या के किनारों से बल खाती और सरजू से जब दर्शन करते थे स्नान करने वाले, तो अयोध्या प्रतिबिंबित जल में होती थी। तो और आकाश में तारे, आज मानो वो भी प्रसन्नता के मारे खूब टिमटिम आने लगे। तो वो उत्सव इतना उत्साह से मनाया गया। चौदह वर्ष तक तो दीपावली को ग्रहण ही लग चुका था, समस्त त्योहारों को अवधवासियों के लिए ग्रहण ही लग चुका था। लेकिन राम जी जब आते हैं तो ये पे प्रथम त्योहार राम जी के चौदह वर्ष आने के बाद जो धूमधाम से मनाया गया, आज तक वैसा हो रहा। लेकिन एक बार फिर ग्रहण लग गया अयोध्या पर, जब मंदिर तोड़ा गया और कई दशकों से नहीं बल्कि शतकों से, सदियों से वहां पर राम जन्मभूमि पर नहीं हुआ ये सब। लेकिन अब की बार वही संयोग फिर बन रहा है, लगभग चार सौ, चार सौ साल बाद लगभग आज अयोध्या की दिवाली राम जी के स्वागत में है। राम मंदिर बन करके तैयार हो चुका है बस। और इतने आनंद के साथ ये उत्सव अब की बार सब लोगों को मनाना है। राम मंदिर बन चुका है, बस स्थापना की तैयारियां अंतिम चरण पे है। तो भव्य राम जी का स्वागत उस समय तो किया ही गया था त्रेता युग में अवतार काल के समय, लेकिन आज फिर राम जी दोबारा से अवतार ले रहे हैं। श्री विग्रह के रूप में स्थापित होने के लिए तैयारी चल रही है। मंदिर बन के भव्य तैयार हो चुका है। और मैं सबको मंदिर की भी बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा, दीपावली की भी बधाई देना चाहूँगा। अब की बार आपको करना यह है कि राम जी आ रहे हैं कई सदियों के बाद। त्रेता युग में तो चौदह वर्ष के बाद आ गए थे, लेकिन यहाँ तो कई सदियां बीत गई, राम जन्मभूमि मंदिर नहीं बन पाया, राम जी की स्थापना नहीं हो पाई। अब राम जी की स्थापना हो रही है, तो हम राम जी के लिए पहले से स्वागत करें। दीपावली वैसी मनाएं जैसे त्रेता युग में अवध निवासियों ने मनाई थी राम जी के स्वागत में। तो अब की बार जो जो भी मुझको सुन रहे हैं, कैसे दिवाली मनाएंगे, जैसे आप प्रतिवर्ष मनाते हैं वैसे ही मनाएं, बस एक एक्स्ट्रा चीज़ करनी है। और ये सदा के लिए नियम बन जाए, एक तरह से नियम बन जाए कि रिवाज हो जाए क्या, कि जैसे भी आप प्रतिवर्ष दिवाली मनाते हैं मनाइए, लेकिन एक दीपक ऐसा भी स्पेशल श्री राम जी के नाम, क्योंकि दिवाली का उत्सव श्री राम जी से जुड़ गया, चौदह वर्ष के बाद राम जी आते हैं। तो आप अयोध्या के चारों तरफ किसी भी दिशा में क्यों ना हो, दीपक आप जलाएंगे, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम का विचार किए बिना अयोध्या की तरफ दीपक की बाती का रुख करके मुंह करके तब आप एक दीपक अवश्य जलाएंगे। और ये प्रति वर्ष एक दीप दान श्री राम जी के नाम। अब की बार दिवाली विशेष होने वाली है, तो ऐसा आपको भी करना है और ये प्रति वर्ष करना है। अपने इष्ट को, जो भी आपके इष्ट रहे हैं, इष्ट को तो नमन करना है और दीपदान करना ही होता है, लेकिन एक दीपदान आपका इष्ट कोई भी क्यों ना, लेकिन राम जी के नाम ये होना चाहिए। तो अयोध्या की उस खुशियों में हम भी शरीक हों, हम भी सम्मिलित हों। तो इस प्रकार आपको किस तरह मुंह करेंगे, उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम का विचार किए बिना आप जिस भी दिशा में हैं, वहां से अयोध्या जिस दिशा में पड़ता है उस दिशा में एक दीपक मुख करके बाती का एक दीप दान करना है भगवान श्री राम जी के लिए। आप सब भक्तों को दीपावली की बहुत बहुत मैं बधाई देना चाहूँगा, बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत शुभकामना करता हूँ। आपके लिए दीपावली का उत्सव खूब उत्साह लेके आए।